नमस्ते दोस्तों, मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूं एक और video में। दोस्तों आज का video हमारा होने वाला है टोटल लिफ्ट के ऊपर, यानी आज के video में हम देखने वाले हैं अगर हम 4, 6 या 8 लोगों के लिए लिफ्ट लगवाते हैं तो टोटल कितने रुपए का खर्चा हो जाएगा। अगर हम टच पैड और ऑटोमेटिक डोर वाला लिफ्ट लगवाते हैं तो कितने रुपए का खर्चा होगा, या अगर हम मैनुअली डोर वाला अगर हम लिफ्ट लगवाएंगे अपने घर में तो कितने रुपए का खर्चा हो जाएगा। मिनिमम साइज हमें क्या छोड़नी चाहिए लिफ्ट लगाने के समय, ये सभी चीजें आज की video में मैं आपको बताने वाला हूं। तो मैं उम्मीद करता हूं आज की video आपके लिए फायदेमंद होगा। दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले मैं आपसे करना चाहूंगा एक रिक्वेस्ट, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर घर मकान से रिलेटेड जो भी काम किए जाते हैं उसका 100% प्रैक्टिकल video अपलोड करता रहता हूं। तो अगर आप ऐसे जानकारी लेने में इंटरेस्टेड हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों इसके रेट के बारे में तो हम देखेंगे कितने रुपए लगेगा, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो टोटल साइज है, मिनिमम साइज जो हमारा होता है लिफ्ट के लिए, वे कितनी छोड़नी चाहिए, शाफ्ट के लिए कितनी छोड़नी चाहिए और कैबिन के लिए क्या कितनी जगह छोड़नी चाहिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं शाफ्ट और कैबिन क्या होता है। तो हम अपने घर में जो लिफ्ट के लिए जो जगह छोड़वाते हैं और जो वॉल क्रिएट करवाते हैं, जो तीन तरफ से जो हमारा वॉल होता है और उसके बीच में जो जगह बच जाता है वे हमारा शाफ्ट का जगह होता है, और उसमें भी जो केबल वगैरह का मार्जिन छोड़कर और बीच में जो लिफ्ट लगता है जिसके द्वारा हम ट्रेवल करते हैं वे हमारा कैबिन कहलाता है। और सबसे पहले मैं आपको यही बताऊंगा कि मिनिमम साइज हमें कितनी छोड़नी चाहिए लिफ्ट लगाने के लिए, किस साइज के लिए कितना जगह छोड़नी चाहिए, सभी चीजें मैं बताऊंगा। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसमें रुपए कितने लगने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं, 4 लोगों के लिए अगर हमें कितनी जगह छोड़नी चाहिए, तो मैं 4 लोगों के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें जो वेट आएगा वे लगभग 280 किलो से लेकर और 300 किलो तक वेट आ जाएगा 4 लोगों के लिए। इसके जो साइज रहेगा शाफ्ट का वे सवा चार फीट इंटू पौने पाँच फीट जो शाफ्ट है उसका साइज रहेगा, और इसके 3 फीट इंटू सवा तीन फीट इसके कैबिन का साइज रहेगा। इसमें जो डोर लगेगा वे 2 फीट का लगेगा, जो कि 4 लोगों के लिए जो लिफ्ट लगेगा उसमें। अगर मैं आपको बताऊं 6 लोगों के लिए अगर हम लिफ्ट लगवाते हैं तो इसमें जो वजन आएगा वे 420 किलो से लेकर 450 किलो तक वजन आ जाएगा। इसके साइज की बात करूं तो पौने पाँच फीट इंटू सवा पाँच फीट इसके शाफ्ट का जो जगह रहेगा, और 3 फीट इंटू सवा चार फीट इसके कैबिन का जगह रहेगा। इसमें जो डोर लगेगा वे सवा दो फीट का रहेगा। दोस्तों डोर की जगह मैं आपको इसकी चौड़ाई बता रहा हूँ, डोर का इसका हाइट फिक्स रहता है, मैं आपको चौड़ाई बता रहा हूँ। 4 लोगों के लिए 2 फीट की जो डोर लगेगा और 6 लोगों के लिए सवा दो फीट का। दोस्तों 8 लोगों के लिए अगर बात करें तो जो टोटल वेट आ जाएगा वे 560 किलो से लेकर और 600 किलो तक वेट आ जाएगा 8 लोगों के लिए। और इसके जो साइज रहेगा सापट का वे 5 फीट इंटू छः फीट रहेगा और कैबिन का साइज 4 फीट इंटू पाँच फीट रहेगा। इसका जो डोर रहेगा 8 लोगों के लिए वे ढाई फीट का डोर रहेगा। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया हूँ, डोर मैं आपको चौड़ाई बता रहा हूँ। दोस्तों ये बेसिक जानकारी थी कि कितनी जगह हमें छोड़नी चाहिए कितने साइज की लिफ्ट के लिए। हालांकि अभी जो लिफ्ट लग रही है उसमें इससे ज़्यादा ही जगह छूटता है, कम से कम कितना जगह हमें छोड़ना है वे मैं आपको बताने की कोशिश किया हूँ।
तो चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं टोटल कितने रुपए लग जाता है लिफ्ट लगाने में। तो दोस्तों मैं एग्जाम्पल के लिए मान के चलता हूँ कहीं पर हमें लिफ्ट लगाना है छः लोगों के लिए, जहाँ पर पार्किंग प्लस चार फ्लोर और टेरिस बना हुआ है। तो इतने जगह में लिफ्ट लगाने में हमें जो खर्चा आ जाएगा टोटल चौदह से पंद्रह लाख रुपए का आ जाता है, जिसमें जीएसटी इंक्लूड रहता है, इसमें इसको इंस्टॉल करने का जो खर्चा है वह भी इंक्लूड रहेगा और इसको ट्रांसपोर्ट का जो इसमें जो खर्चा आएगा वह भी इंक्लूड रहेगा। लेकिन जो सापट में सिविल वर्क होगा वे करवाना पड़ेगा जो लिफ्ट लगाते हैं उन्हें, यानी मकान मालिक को। ये जो भी रेट मैं आपको बता रहा हूँ ये टच पैड और ऑटोमेटिक डोर वाले जो लिफ्ट आते हैं उसके लिए बता रहा हूँ। अगर आप जो मैनुअली जो डोर होते हैं लिफ्ट में लगे होते हैं उसके तरफ जाएंगे तो हो सकता है थोड़े बहुत रेट कम हो जाए। दोस्तों लिफ्ट का रेट कम या ज़्यादा होना मेनली डिपेंड करता है वेट के ऊपर और फ्लोर के ऊपर, यानी उसमें वेट कितना रहेगा और कितने फ्लोर तक जाएगा। जैसे मानो छः की जगह पे अगर हम चार जने के लिए इतने फ्लोर के लिए लिफ्ट लगवाते हैं तो उसमें रेट कम हो जाएगा, या अगर हम छः छः की जगह आठ लोगों के लिए या दस लोगों के लिए लिफ्ट लगवाते हैं तो उसका रेट बढ़ जाएगा। और अगर मानो अगर हमें कम फ्लोर के लिए लगवानी है तो रेट कम हो जाएगा, ज़्यादा फ्लोर फ्लोर के लिए लगवाएंगे तो रेट बढ़ जाएगा। ये सभी चीज़ें डिपेंड करता है रेट इसका कम या ज़्यादा होना।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था वह मैं आपको बता चुका हूँ। वीडियो में आपको क्या अच्छा और क्या बुरा लगा मुझे कमेंट में जरूर लिखिए। मैं आपसे मिलूंगा किसी नए वीडियो में जो कि ऐसे ही घर मकान से रिलेटेड होगा। यहाँ तक मेरे साथ वीडियो में बने रहने के लिए आपको दिल से धन्यवाद। Thank you. जय हिंद।